तो भाइयों, censor board की पैनी नज़र का सामना करते हुए और सत्ताईस से भी ज़्यादा कट करवाते हुए finally O M G two का trailer आ ही गया। भाई इतना तो किसी कटिंग की दुकान पर टाइम नहीं लगता जितना censor board ने इसके सीन्स काटने में लगा दिए, और आखिर क्यों? तो आइए बात करते हैं। वेल, आप देख रहे हैं theatrewala review, तो गुरु होते हैं शुरू। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि O M G two को रिलीज़ होने में अब केवल कुछ ही दिन बचे हैं, लेकिन censor board है कि कट पे कट किए जा रहा है। एंड फाइनली इतने कटिंग और छटिंग के बाद से trailer तो आ ही गया। movie में क्या चेंजेस होंगे वो तो movie देख के ही पता चलेगा। वेल, बात करते हैं स्टोरी की। तो O M G two की स्टोरी, क्योंकि पहले वाले में एक भगवान को ना मानने वाला नास्तिक व्यक्ति परेश रावल जी थे एंड इस movie में pankaj tripathi जी हैं जिनको भगवान पर पूर्ण भरोसा होता है। एंड पहले ये पता चल रहा था कि akshay kumar भोलेनाथ जी का रोल करने वाले हैं, तो censor board के कटिंग छटिंग के बाद से उन्होंने भी अपना रोल चेंज कर लिया एंड फिल्म मेकर्स ने उनको भगवान भोलेनाथ का एक गण बताया जो हमें trailer में सुनने को भी मिलता है। यानी ए रेटेड की movie है, यानी बड़ों के लिए है। censor board के इतने छटिंग के बाद इसे रेट दिया गया है। pankaj tripathi जी की एक छोटी सी फैमिली होती है और उनका एक लड़का होता है जो किसी स्कूल में पढ़ाई कर रहा होता है। एंड तभी हो जाता है एक छोटा सा इंसिडेंट एंड कुछ सोशल मीडियाज पे उनके लड़के का वीडियो हो जाता है कुछ वायरल एंड उनके बच्चे को स्कूल से निकाल दिया जाता है और उनका लड़का डिप्रेशन में आने के बाद से सुसाइड कर लेता है। एंड इससे pankaj tripathi जी की इमेज काफ़ी ख़राब हो जाती है एंड तभी वो डिसाइड करते हैं कोर्ट में पी I L करने के लिए, जिसमें वे खुद ही एप्लीकेंट एंड डिफेंडेंट है। एंड जिस स्कूल के खिलाफ वो लड़ते हैं उनके प्रिंसिपल है अपने अरुण गोविल जी। तो भाई लोगों, एक बार तो जय श्री राम बोलना पड़ेगा ही एंड कमेंट बॉक्स में भी जय श्री राम से भर डालो। खैर बात पे आते हैं। स्कूल की तरफ से यमी गौतम वकील के रोल में लड़ रही होती हैं एंड कुछ डायलॉग्स की बात कर लेते हैं। तो pankaj tripathi जी बोलते हैं, दुनिया जब करवट ले रही थी तो हमारा सनातन दौड़ रहा था। एंड एक डायलॉग और है जिसमें बोलते हैं कि महाराज आप तो उल्टी गंगा बहा रहे हैं। तब akshay kumar रिप्लाई देते हैं, बोलते हैं गंगा कहाँ से बहती है मुझे मत बताना। एंड क्लाइमेक्स में एक जगह akshay kumar लिखते हैं और वो उसे आशीर्वाद देते हैं। तो बोलता है बाबा आशीर्वाद नहीं पैसे चाहिए, ये देख के तो मजा ही आ गया। फीलिंग तो सही थी बट इस फिल्म के सामने दो समस्याएं हैं। पहला तो gadar 2 जो सामने खड़ी है एंड दूसरा सब्जेक्ट। अगर सब्जेक्ट सही नहीं लगा, लोगों को पसंद नहीं आई और कुछ उल्टा पुल्टा निकल कर आया तो ऐसा ना हो आदि पुरुष वाला सीन हो जाए। पब्लिक क्या करेगी, अक्षय पाजी ही जाने क्या होगा। तो ग्यारह को आने वाली ये फिल्म, तो क्या है आपकी राय, हमें भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। एंड चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस साल बहुत ही मज़ा आने वाला है, क्योंकि आने वाली है एक से बढ़कर एक धमाकेदार मूवीज़। मिलते हैं अगले वीडियो में।